हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे। तो अभी देखिए सुबह के बज रहे हैं पाँच और दिन है सैटरडे। तो देखिए सुबह के पाँच बज रहे हैं और एकदम अंधेरा छाया हुआ है। मैंने कहा आप लोगों को बाहर का व्यू दिखा दिखा दूँ। तो सबसे पहले उठने के बाद मैंने बाहर की तरफ की जितनी भी जो लाइटें हैं वो सब मैंने जला दी है, किचन की और हॉल की। और अंदर अभी बच्चे लेटे हैं, बच्चों को भी बस मैं अभी थोड़ी देर में जगाऊंगी ही। और मैंने पानी गर्म होने के लिए लगा दिया है। मशीन एक्चुअली मेरे यहाँ ना गीज़र वगैरह कुछ है नहीं, रॉड होती ना तो वही लगानी पड़ती है, तो फिर उसको थोड़ी देर पहले ही लगाना पड़ता है, वरना नहाने के टाइम तक तो पानी मिलेगा नहीं, इसलिए। तो बस मैं ब्रश व्रश कर लिया है, खुद को थोड़ा सा नींद से खत, नींद ख़त्म की। और यहाँ पर नाश्ते में आज मैं बनाऊँगी, नाश्ता समझिए या फिर बच्चों का टिफ़िन समझिए। तो Kavya टिफ़िन लेकर के जाएगी क्योंकि उसका तीन बजे तक स्कूल है और आरोही आ जाएगी साढ़े ग्यारह बारह तक, तो टिफ़िन उसको नहीं लेके जाना है। तो लेकिन फिर भी अगर एक का टिफ़िन ले जाना है तो फिर भी बनाना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। तो आज मैं नाश्ते में बना दे रही हूँ टिफ़िन में पास्ता, क्योंकि क्या है सैटरडे के दिन मैगी या पास्ता कुछ भी ले जा सकते हैं, इसलिए Kavya बोली थी कि मम्मी पास्ता ही बना दो। और भी कुछ भी रात में समझ में आ नहीं रहा था, सब्जी पराठा या कुछ, और अकेले का था तो ये लग रहा था चलो कुछ ना कुछ बना ही दूँ। तो यहाँ पर मैं सब्जियाँ निकाल लूँगी, टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज, ये सब चीज़ों को मैंने कट कर लिया है। और देखिए पास्ता जो है वो भी बॉयल हो चुका है, तो अभी इसको ऐसे ही रख दूँगी निथार के, और उसका पानी जो है निकलेगा तब तक यहाँ पर कर लेते हैं बाकी की तैयारी। तो यहाँ पर प्याज या सब चीज़ों को भून लूँगी और उसके बाद फिर मैंने देखिए साइड में दूध भी चढ़ा दिया है, क्योंकि क्या है लेट हो जाएगा। और आज क्या है ना, आज आरोही का स्कूल में है प्रोग्राम, सैटरडे है और इनके स्कूल में सैटरडे को प्रोग्राम वगैरह कुछ ना कुछ रहता ही है। और आज जो है ग्रैंड पेरेंट्स डे भी है, तो उसी उपलक्ष्य में जो रखा गया है। तो आरोही मेरी जो है ना अपने स्कूल में बनी है मौसी, तो कुछ नाटक जैसा है। तो बस वहाँ पर देखिए प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च जो है धीमी आंच में पक रहा है, तब तक मैं यहाँ से जल्दी से आरोही को नहला देती हूँ। और क्योंकि इसको ना कभी-कभी मुझे खुद ही नहलाना पड़ता है, ख़ास तौर पे जब बालों में शैम्पू करना हो, क्योंकि अभी कर नहीं पाती है। और अब आरोही मेरी अभी आठ साल की है, तो थोड़ा सा इन सब चीज़ों का ध्यान रखना भी पड़ता है। और Kavya जो है खुद नहा लेती है, लेकिन फिर भी उसका भी मैं बाल वाल जो है कभी-कभी धुल देती हूँ, क्योंकि बालों की केयर बच्चे उतना अच्छे से नहीं कर पाते हैं। तो बस इतना सब करके आ गई थी और फिर अभी तैयार करूँगी आरोही को। मैं ऐसे ही करके तुरंत आ गई थी क्योंकि कहीं ये जल ना जाए, मुझे इस चीज़ की टेंशन हो रही थी। तो देखिए ये अच्छे से पक गया, इसमें थोड़ा सा एक चम्मच शेजवान चटनी और पास्ता मसाला डाल दिया है। नमक मैं पहले ही डाल के गई थी ताकि सब्जियां जो है अच्छे से पक जाएं। बस इसमें पास्ता डाल डाल देंगे और इतना ज़्यादा पास्ता टेस्टी बना था, इस तरह से बनाएं। तो बस यहाँ पर जो है नाश्ता भी हो जाएगा हम लोगों का और Kavya का टिफ़िन हो जाएगा।
तो देखिए टिफ़िन जो है मैं लगा दूँगी, उसके बाद तुरंत जल्दी से चलती हूँ, आरोही को तैयार करती हूँ। और बस अभी ज़्यादा टाइम नहीं हो रहा, साढ़े पाँच, पौने छः हो रहे होंगे, मैंने घड़ी की तरफ देखा नहीं था, पौने छः के लगभग हो रहा है। तो आरोही को पहननी थी साड़ी, तो बस ब्लाउज की प्रॉब्लम आ रही थी कि इतने छोटे बच्चे का ब्लाउज या पेटीकोट कहाँ से लाएँ बताइए। तो मैंने पेटीकोट तो अंदर अंदर से हल्का से सिलाई मार दिया, तो मेरा पेटीकोट जो है वही आरोही को काम कर गया और ब्लाउज के नाम पर मैंने आरोही का जो लहंगा था उसका ब्लाउज पहना दिया। तो येलो साड़ी ऐसी थी जिसमें कि आराम से रेड जो है मैच करता है, अच्छा मतलब कॉम्बिनेशन बैठ जाता है। तो अभी Kavya भी रेडी हो रही है, मैं यहाँ पर आरोही को पहना रही हूँ साड़ी। लेकिन बस बच्चों को थोड़ा सा ये सब चीज़ें, चीज़ों का लुक देने में प्रॉब्लम तो बहुत आती है, लेकिन फिर भी मैंने ये काम जो है बहुत अच्छे से कर लिया। और मेरे को बड़ी टेंशन हो रही थी कि मैं जल्दी कर पाऊँगी कि नहीं। तो बस यहाँ पर थोड़ा सा बालों का लुक मैं बना बना के देख रही थी कि ये जो मौसी बनी है स्कूल में तो उस हिसाब से कौन सा लुक जो है अच्छा लगेगा। और छोटे बाल हैं तो कुछ ज़्यादा कर नहीं सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखें और इन्जॉय करें। अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और नहीं अच्छा लगे तो प्लीज़ डिसलाइक भी ज़रूर करें। हमें ज़रूर बताएं कमेंट करके कि हमारे वीडियो में कमी क्या रह गई है, तो और थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट हम करेंगे। थोड़ा सा क्या, हम बहुत सारा इम्प्रूवमेंट करेंगे। अभी तो हमारा सब कुछ चल रहा है, सीखना सिखाना, तो हम भी कुछ हम आपसे सीखें, कुछ आप हमसे सीखें, ऐसे ही ये सिलसिला चलता रहेगा। तो प्लीज़ ज़रूर बताइए कमेंट करके। तो देखिए यहाँ पर मेकअप मैंने किया है, वैसे मेकअप करना मेरे को ज़्यादा नहीं आता है, लेकिन फिर भी मैं अपनी कोशिश में काफ़ी कुछ ठीक से कर पा रही हूँ। तो ब्लॉग में बने रहें और फुल वॉच करें। करें। तो बस देखिए आरोही का फाइनल मेकअप हो चुका है और यहाँ पर देख रहे हैं आप कितना ज़्यादा आरोही मेरी सुंदर लग रही है। और आपको लगे तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा मेरी आरोही के लिए। तो मैंने बहुत ही सिंपल मेकअप रखा है, जैसे मौसी लोग करती है ना, बस उस तरह का। बहुत ज़्यादा हैवी मेकअप मैंने नहीं किया है। तो चलिए नीचे छोड़ने चलते हैं।
बैठ जाएगी और
अरे दीदी की गाड़ी आएगी बेटा,
बाय।
बाय। और शिवाय ना बार बार कह रहा था मम्मी स्कूटी से दीदी को छोड़ने चले, एक दीदी आगे बैठेगी एक पीछे। तो उसको ये आइडिया ही नहीं था कि वैन से ही जाएगी।
तो बस इसलिए चिल्लाने में लगा हुआ था। फिर थोड़ी सिवाय को मैंने सुला दिया था और किए हैं घर के सारे काम। तो सारे घर के काम करते करते मेरे को वही डेढ़ दो घंटे लग गए। उसके बाद अभी देखिए ये चाय मेरी जो है, चाय आय पी, पीऊँगी मैं। उससे पहले ही बैगन जो है मेरा हो गया था, मैंने रख दिया था। और ध्यान रखिएगा कि बैगन जो है ना, कहते हैं हमारे यहाँ तो ऐसे ही होता है, बाकी आप सबके अपने रिवाज होते हैं कि बैगन जो है ना महिलाएँ जो है गैस पे चढ़ाती नहीं है, कहते हैं अशुभ होता है। तो मैं तो क्या करती हूँ, इनसे रखवा लेती हूँ या फिर मैं सिवाय को बैठा लेती हूँ स्लिप पे और सिवाय के हाथ हाथ पकड़ के मतलब अपनी नज़र में रखवा लेती हूँ। महिलाएँ नहीं रखती हैं, बस लड़कों से या घर में हस्बैंड है तो उनसे करा सकते हैं। तो ये मैं छील छाल के रख दे रही हूँ। उसके बाद देखिए बथुए का रायता भी बनेगा तो उसको धुल के गैस पे चढ़ा दूँगी तो पकेगा धीरे धीरे से।
Everyone good morning Kavya and Mumma vlog में आप सभी का स्वागत है। I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे। तो मेरे सुबह के सारे काम हो गए हैं क्योंकि इतना जल्दी उठी थी, पाँच बजे से ही सब चालू हो गया था और आरोही का था आज प्रोग्राम स्कूल में, तो इस वजह से आरोही को मेन चीज़ तैयार करनी थी और Kavya का तीन बजे तक स्कूल था, आरोही का ग्यारह बजे तक, आरोही ग्यारह बजे ही आ, आ जाएगी। तो इस वजह से ही मेरे को सब चीज़ें जल्दी जल्दी करनी थी क्योंकि टिफ़िन भी बनाना था, आरोही को ले नहीं जाना था टिफ़िन और Kavya को ले जाना था, तो टिफ़िन भी बनाना था। उसके बाद आरोही को तैयार भी करना था, पूरा साड़ी वाड़ी पहनाना था, सब चीज़ें। तो इस वजह से मेरे को इतना ज़्यादा टाइम लगने वाला था। तो मैंने कहा अगर लेट हो गए, नींद लग गई तो गड़बड़ हो जाएगा। तो मैं पाँच भी नहीं बजे थे मेरी नींद खुल गई थी। अलार्म समझिए बाद में बजा है, मैं पहले ही उठ गई थी, इतनी टेंशन हो रही थी इसलिए। तो फाइनली अभी सब काम हो चुका है, अभी बज रहे हैं आठ और चाय पानी सब हो चुका है। और अब मैं बनाऊंगी baigan bharta. तो बैगन के भरते के लिए मैंने भरते भरते बैगन वैगन भरते बोले बैगन वैगन भी मैंने वो कर लिए हैं बॉयल। और आज इतनी ज़्यादा कड़ी धूप है यहाँ पर ना, देख रहे हैं आप पसीना आ रहा है, गर्मी लग रही है बहुत ज़्यादा, और यूपी में ठंडी है बहुत ज़्यादा। तो फाइनली आज क्योंकि ये भी अभी आ जाएंगे थोड़ी देर में, इसलिए मैंने जो है आज मैं बनाने जा रही हूँ एकदम देसी स्टाइल खाना, गांव वाली बन जाऊंगी आज, है ना। तो यहाँ पे देखिए बैगन को जो है इधर धूप की वजह से दिखता नहीं है, बैगन को देखिए भू-, भून के छील के रख लिया है। और ये है बाजरे का आटा जो कि मतलब लाए थे इधर कई दिन पहले कि बना के खाना है। और इधर देखिए दिख रहा है, इधर जो है ये हो रहा है बैगन वो बथुए का रायता बनाऊंगी, दही है और बथुआ भी था इसलिए। तो ये थोड़ा सा बॉयल हो जाए बस इसको बनाती हूँ और जल्दी से बना लेती हूँ baigan bharta. तो आ जाइए आप लोग भी हमारा देसी स्टाइल खाना खाने के लिए, आपको ज़रूर अच्छा लगेगा, हमें तो बहुत अच्छा लगता है। लेकिन मैं ना मक्के की बाजरे की रोटियां सब बना नहीं पाती हूँ, एक यही ऐसा काम है जो मुझे आता नहीं है, बाकी सब लगभग सभी काम आते हैं मुझे। <laughs> ऑलराउंडर हूँ, लेकिन मैं क्या करूँगी, इसका भी एक तोड़ है जो कि मैं करने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा गेहूँ का आटा ले लिया है और थोड़ा सा बाजरे का, तो दोनों को मैं मिक्स करके बनाऊंगी तो आराम से बेलना। मेरे को ना वो थप थप करते हैं ना हाथ से पानी लगा लगा के, वो नहीं आता है बस खाली, बाकी तो मैं कर लेती हूँ, सेकने वेकने का काम सब कर लूँगी। तो मैं यही मेरा तोड़ है। और मैं ये भी बता रही हूँ जिनको नहीं आता ना तो वो भी ये कर सकते हैं कि आराम से आटा दोनों मिला के बना लो, हो जाती है। ट्रिक ना बहुत बढ़िया है, मैं बता रही हूँ, स्वाद भी ले लो आप, और आपको नहीं आता तो कोई बात नहीं। तो चलिए फटाफट से बनाती हूँ क्योंकि भूख लग जाएगी इनको, आते ही नहाएंगे धोएंगे तुरंत खाना खाएंगे और सोएंगे, क्योंकि ड्यूटी करके आए तो उनके लिए डिले नहीं कर सकती, इसलिए चलिए स्टार्ट रहिए, ब्लॉग को देखते रहिए। अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर किया करिए प्यार से।
हाँ तो अभी भी मैंने आप लोगों को बताया ना कि बैगन लेडीज़ नहीं रखती है गैस के ऊपर, आंच के ऊपर। तो और ये पता है, ये सवाल मेरे भी मन में है। और जब मैं शादी करके आई थी ससुराल अपने, तो मेरी सासू माँ ने मुझे बताया था कि बैगन नहीं रखते हैं, वो हमेशा ही इनसे या फिर मेरे देवर से रखवाती थी। लेकिन आज तक मुझे ना इस चीज़ का आंसर नहीं मिला कि ऐसा क्यों करते हैं। कई बार मेरे मन में आया तो जब किसी से भी पूछो तो कोई सवाल आता नहीं है, लेकिन मैं आप सबसे पूछ रही हूँ, शायद हमारी किसी सिस्टर को पता हो कि ऐसा क्यों होता है, तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। तो मेरे भी जो मन में शंका है ना वो ख़त्म हो जाए तो अच्छा रहेगा। तो बस देखिए हमारी जो तैयारी है वो हो ही रही है खाने की। और आज हम देसी स्टाइल खाना बनाने जा रहे हैं, जो कि विंटर्स में ना, सर्दियों में खाना इतना ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो वैसे तो मैं हमेशा बथुआ पीस के बनाती थी और मेरे पास ना सिलबट्टा है नहीं, सिल, तो मेरे को सिल जैसा कुछ खाने का मन कर रहा था, तो मैंने इस तरह बथुए को ग्लास से पूरा मसल लिया। मसलने के बाद देखिए इसमें दही मिला दिया है। और बथुए का रायता ना बहुत ही हेल्दी होता है, सर्दियों में ज़रूर खाया जाता है और फ़ायदेमंद भी होता है। तो देखिए यहाँ पर हो गया, इसमें डाल देंगे नमक, मिर्च पाउडर और वैसे हरी मिर्च भी डाल सकते हैं पीस के। और बस इस तरह से इसमें दे देंगे जीरा और हींग का तड़का। हमारा रायता जो है बन करके तैयार है, तड़के वाला देसी स्टाइल रायता। तो हमारी देसी स्टाइल थाली आपको कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आ जाइए आप भी हमारे साथ देसी देशीथाली खाने के लिए, जो कि बहुत ही यम्मी और बहुत ही आ, मतलब अच्छा बना था ये खाना हमारा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी के बटन को ज़रूर दबाइएगा। तो आज हमारी थाली में देखिए bajraa roti, बथुए का रायता और baigan bharta, गुड़, प्याज, मिर्ची। तो आ जाइए फटाफट से आप भी खाइए, भोग लगाइए हमारे साथ। तो आज तो कुछ खाना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाला है, तो आपको अच्छा लगा हो
तो जल्दी जल्दी से लाइक करिएगा तो मैं इनको दे देती हूँ और गर्मा गर्म रोटियाँ घी लगा करके। लेकिन हाँ घी खाते रहिए, वज़न ज़्यादा बढ़ना नहीं चाहिए। तो फिर मिलेंगे हम आपसे अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।